Hello friends, welcome to my channel education with Gaurav. मेरे इस चैनल पर एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है दोस्तों। और जैसा कि आप सब जानते हैं, हम यहाँ पर इस चैनल के ऊपर उत्तराखंड लेक्चरर व LT ki tyari करते हैं। तो आज मैं जो है, अब मैं एक दो कुछ दिन, एक दो दिन टेस्ट जो है वो एलटी वाले जो बच्चे हैं वो काफ़ी बच्चे मुझसे बोल रहे हैं सर कि एलटी के लिए भी जो है आप टेस्ट लेके आइए। तो हम एक दो कुछ दिन तक अब लगभग एलटी की जो है टेस्ट सीरीज़ को करेंगे, ठीक है। तो इसी क्रम में जो है मैं आज आपके बीच में पहला टेस्ट लेके आया हूँ। तो आप लोग जो है teaching aptitude जो है उससे रिलेटेड जितने भी टेस्ट मैं लेके आऊँगा उनको मेरे साथ सॉल्व करिए, ध्यान से देखिए और अपने हिसाब से उसको देखिए कि मैं कितना तैयारी हमारी चल रही है और हम कितना कर पा रहे हैं। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं। और अगर आप लोगों को नोट्स चाहिए तो आप मुझे इस व्हाट्सअप नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं। आपको यहाँ पर उत्तराखंड लेक्चरर के नोट्स अवेलेबल होंगे, साथ के साथ एलटी के नोट्स भी आपको teaching aptitude से रिलेटेड मिल जाएंगे, ठीक है। और फ्रेंड्स, आप मेरा जो टेलीग्राम ग्रुप है उसको ज़रूर ज्वाइन करें। वहाँ पर जो है मैं आपको जो इन्फॉर्मेशंस हैं, जितनी भी लेटेस्ट अपडेट्स हैं, जीके के क्वेश्चंस हैं, वो सब मैं डालता रहता हूँ, तो उससे आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी, ठीक है। तो इसी के साथ इतना ही कहना चाहूँगा और चलते हैं आज के हमारे टेस्ट की तरफ। तो हमारा जो आज का टेस्ट है, मैंने बताया कि ये एलटी के लिए है मेनली, हालांकि टी जो है प्रवक्ता में भी इससे क्वेश्चंस बन सकते हैं, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि ये जो है स्पेशल एलटी के लिए है, लेकिन मेनली जो है फोकस मेरा इस इसमें एलटी के ऊपर ही रहेगा, ठीक है। तो चलिए हम पहला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। देखिए, एक अच्छे शिक्षक को सबसे ज़्यादा संतोष से मिलता है। तो आपके सामने चार ऑप्शन है, मैं ज़्यादा ऑप्शन पढ़ूंगा नहीं, तो आप खुद बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। तो फ्रेंड्स, इसका जो राइट आंसर है वो होगा ऑप्शन डी। सबसे ज़्यादा एक शिक्षक के लिए ज़रूरी क्या है? समाज में सम्मान और प्रतिष्ठा, है ना। एक शिक्षक के लिए इससे ज़्यादा बड़ी बात कुछ नहीं है। सबसे इम्पोर्टेंट उसके लिए है कि लोग, जो बच्चे हैं, जो समाज है, उसकी इज्जत करे, उसका सम्मान करे, उसकी प्रतिष्ठा हो, ठीक है ना, जो कि आज धूमिल होती जा रही है। नेक्स्ट है, आगे बढ़ते हैं। स्कूल के गेट के पास से अपने छात्रों को घटिया भोजन सामग्री खरीदने से रोकने के लिए आप क्या करेंगे? तो देखिए, आप ऑप्शन को पढ़िए और आपको क्या सही लगता है। तो फ्रेंड्स, कौन सा होगा बताइए। तो यहाँ पर क्या होगा, हम क्या करेंगे, अपने छात्रों के बीच घोषणा कर देंगे कि भाई उन्हें ऐसा भोजन खरीदने से बचना चाहिए। हम बेसिकली क्या करेंगे, अपने छात्रों को जागरूक करेंगे, ठीक है। उसके अलावा हमारे पास ऐसा कोई ऑप्शन नहीं है, क्योंकि विक्रेताओं को स्कूल के गेट से पास से हटाने का ये एक प्रशासनिक निर्णय होता है, और छात्रों को बाहर नहीं जाने के लिए देना या जाने देना ये भी एक प्रशासनिक निर्णय है। प्रिंसिपल को सूचित करेंगे तो उससे क्या होगा, प्रिंसिपल, हर चीज़ प्रिंसिपल के ऊपर आप नहीं डाल सकते, ठीक है। तो इसीलिए आप क्या करेंगे, बच्चों को जागरूक करेंगे। चलते हैं आगे।
अगला क्वेश्चन है हमारे पास, जब कुछ एक छात्र कक्षा के अनुशासन में बाधा डालते हों तो आप क्या करेंगे? तो चारों ऑप्शन आपके सामने हैं, पढ़िए इनको। तो क्या करेंगे हम? छात्रों के साथ बेहतर पारस्परिक संबंध बनाने की दिशा में काम करेंगे, क्योंकि जो है बच्चों के साथ जब बेहतर संबंध आप बनाएंगे और कोऑपरेशन के साथ रहेंगे तो बच्चे फिर क्या करेंगे, आपके साथ कोऑपरेट करेंगे और अनुशासनहीनता नहीं करेंगे, ठीक है ना। आगे चलते हैं। अगला है हमारे पास, कोई शिक्षक किस प्रकार अपने छात्रों का पसंदीदा सॉरी पसंदीदा बन सकता है? तो बताइए आपका सही उत्तर क्या है। तो फ्रेंड्स सबसे इसमें जो ज़्यादा अच्छा ऑप्शन दिखता है वो कौन सा है कि हम उनके साथ एक सहानुभूतिपूर्ण जो है तरीके से व्यवहार करेंगे, ठीक है ना। एक उनके साथ सिंपैथीपूर्ण व्यवहार रखेंगे, एक कोऑपरेशन रखेंगे, उनकी सहायता करेंगे, तो तभी आप छात्रों के बीच में क्या होंगे, लोकप्रिय बन सकते हैं या उनका पसंदीदा टीचर आप बन सकते हैं। अगला क्वेश्चन, एक शिक्षक के रूप में आप जिस तरीके से व्यवहार करना पसंद करेंगे वह है, है ना। एज ए टीचर आपको सबसे इम्पोर्टेंट आपके लिए क्या है? तो आज के जो न्यू education सिस्टम है जो कि आपका चाइल्ड सेंटर्ड है, उसमें सबसे ज़रूरी क्या है आपके लिए कि आप क्या हो, लोकता लोकतांत्रिक हो, डेमोक्रेटिक हो। और डेमोक्रेटिक का मतलब ये नहीं कि आप बच्चे आपकी क्लास में तख्ती लेके बैठे रहेंगे। डेमोक्रेटिक का मतलब है कि आप क्लास के अंदर सब कुछ, सबकी जो सहभागिता है उसको सुनिश्चित करते हों, बच्चों को बोलने का मौका देते हों, बच्चों को प्रश्न पूछने का मौका देते हों और उनकी सहायता करते हों, ठीक है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है हमारे पास, यदि कोई छात्र अच्छा छात्र अनुशासनहीन तरीके से व्यवहार करता है शुरू कर दे तो आप क्या करेंगे? तो बताइए राइट आंसर इसका। तो फ्रेंड्स हम क्या करेंगे, उसकी समस्या को जानने और मदद करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि एज ए टीचर, टीचर का आज के समय में सबसे इंपॉर्टेंट रोल है क्या है, डायग्नोस, डायग्नोस करना एक डॉक्टर की तरह, और फिर रेमेडियल, है ना। दो चीज़ें होती हैं, मैंने कई बार बताया है इसके बारे में कि डायग्नोस्टिक टीचिंग और रेमेडियल टीचिंग, डायग्नोस्टिक टेस्ट और रेमेडियल टीचिंग। यानी कि सबसे पहले हम क्या करेंगे कि भाई बच्चा आखिर उसको प्रॉब्लम क्या है, क्यों वो इस तरीके का है, उसके घर पे प्रॉब्लम है या उसके अंदर कोई प्रॉब्लम है, उसको कोई मानसिक प्रॉब्लम है, समझने में कोई दिक्कत है, कई तरह की जो चीज़ें हैं हम उसके बारे में पता करेंगे। आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, यदि किसी बच्चे के माता-पिता रिपोर्ट करते हैं कि उस उसने झूठ बोलना शुरू कर दिया है और गृह कार्य की परवाह नहीं करता है तो आप क्या करेंगे? तो फ्रेंड्स इसमें जो है देखिए ये दो ऑप्शन यहाँ पर आपको दिख रहे हैं और अगला जो ऑप्शन है दोनों ऑप्शन ये देखिए यहाँ पर।
तो देखिए यहाँ पर जो सबसे सुटेबल ऑप्शन है हमारे पास वो कौन सा है, यही वाला ऑप्शन है जो हमने अभी यहाँ पर देखे थे। तो अगेन ऑप्शन बी को देखिए, हम क्या करेंगे, उस बच्चे के प्रति ज़्यादा सतर्क होंगे और उसको परामर्श लगातार देते रहेंगे। ठीक है, आगे चलते हैं। बाकी इसमें ये ऑप्शन सारे नेगेटिव ही हैं, क्योंकि कुछ खास परवाह नहीं करेंगे तो ये नेगेटिव भी हो गया, बच्चे को दंड देंगे तो ये भी नेगेटिव हो जाएगा, है ना। आगे चलते हैं, किसी अच्छे शिक्षक की प्रशंसा के लिए उपयुक्त किस बात को माना जाता है? तो अच्छा जो टीचर है उसकी अगर आपको तारीफ करनी है, प्रशंसा करनी है, तो सबसे अच्छा क्या है, देखिए आप चारों ऑप्शन में से। तो फ्रेंड्स सबसे अच्छा है कि उसके ज्ञान और उसके सम्मान, ज्ञान और सम्मान दोनों उसका कीजिए, उसके ज्ञान का सम्मान कीजिए, उसके लिए सबसे अच्छी प्रशंसा उसकी यही होगी। ठीक है, आगे चलते हैं। प्रारंभिक शिक्षक को किस बात को ऊंची प्राथमिकता देनी चाहिए? तो भाई प्रारंभिक शिक्षक के लिए सबसे ज़रूरी क्या है, वो है बच्चों को समझना, है ना। क्योंकि बाल मनोविज्ञान क्या है, बच्चे के व्यवहार का अध्ययन, और बच्चे के व्यवहार का अध्ययन यानी कि बच्चों को समझना, उनके मनोविज्ञान को समझना, ताकि जो है हम उनको खुद अपने को उनके स्तर पर रखकर सोचें, है ना, अपने लेवल के हिसाब से ना सोचें। चलते हैं आगे। छात्र की पढ़ाई में स्पष्ट रूप से सुधार आता है जब, बताइए राइट आंसर क्या होगा। तो सबसे इंपॉर्टेंट क्या है कि छात्र लक्ष्य केंद्रित होना चाहिए और सक्रिय होना चाहिए। जब छात्र लक्ष्य केंद्रित यानी फोकस्ड होगा अपनी पढ़ाई के प्रति और साथ के साथ आपका एक्टिव भी होगा, तो तब ये दोनों ही चीज़ें जब होगी तभी उसकी पढ़ाई के अंदर स्पष्ट सुधार आ सकता है, है ना। बाकी ये और चीज़ें जो हैं वो सेकेंडरी हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा मेन तो क्या है कि बच्चा फोकस्ड होना ज़रूरी है। अगर बच्चा ही फोकस्ड नहीं है या एक्टिव नहीं है तो फिर बाकी चीज़ें कोई असर नहीं कर सकती हैं। अगला है हमारे पास, निम्नलिखित में से कौन सा वह मुख्य कारण है जिससे छात्र स्कूल से भागते हैं? तो बताइए राइट आंसर क्या होगा। तो फ्रेंड्स सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो कारक है वो है आपका रोचक शिक्षण विधियों का अभाव। यानी कि क्लास के अंदर या स्कूल के अंदर उसको बच्चे को इस प्रकार के मेथड्स से पढ़ाया जाता है कि जिससे बच्चा बिल्कुल भी इंटरेस्ट नहीं है, उसको मज़ा ही नहीं आता, तो वो स्कूल नहीं आएगा और वो छात्र क्या करेगा, फिर स्कूल को बंक करेगा, क्योंकि उसे स्कूल में बिल्कुल मज़ा नहीं आ रहा है, है ना। चलते हैं आगे। आपकी राय में स्कूल में छात्र संघ गठित करने का क्या प्रभाव होता है? तो जाहिर सी बात है कि हम छात्र संघ क्या करता है, छात्रों के अंदर नेतृत्व जो क्षमता है उसका विकास करता है। अगला क्वेश्चन है हमारे पास, किसी क्रियाकलाप के माध्यम से छात्र आसानी से सीखते हैं क्योंकि, बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा? क्योंकि क्रियाकलाप जो है वो छात्र के द्वारा खुद किए जाते हैं, है ना। तो हमेशा जो मनोविज्ञान है वो क्या कहता है, उस काम को सबसे ज़्यादा छात्र सीखेंगे जिसमें कि वो खुद से उनकी पांच जो क्या बोलते हैं उनको सेंसेज होंगे वो ज़्यादा एक्टिव होंगे, उनमें ज़्यादा से ज़्यादा सेंसेज उसमें लगे होंगे, यानी वो खुद से कुछ कर रहा होगा, लर्निंग बाय डूइंग। ओके, आगे चलते हैं। अगला है हमारे पास, अच्छा शिक्षक वह होता है जो, तो बताइए कौन अच्छा शिक्षक होगा? तो सबसे अच्छा शिक्षक वो होगा जो रोचक तरीके से पढ़ाता है, ताकि बच्चों की जो पढ़ाई है उसमें उसको मज़ा आए, है ना। इंटरेस्टिंग वे में उनको पढ़ाना। जैसे कि इंटरेस्टिंग वे का मतलब ये नहीं कि आपने डांस करना है ज़रूरी है, इंटरेस्टिंग वे का मतलब आपका मेथड जो है वो इस प्रकार से हो जो बच्चों के लिए फ्रेंडली हो, है ना। अब जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर हम पढ़ाते हैं ब्लैक बोर्ड पे, कई बार जो कोई कॉन्सेप्ट है बच्चों को नहीं समझ में आ रहा है, तो अगर इस प्रकार की व्यवस्थाएँ हैं कि हम क्या कर पाएँ, कुछ प्रोजेक्टर के माध्यम से कुछ बता पाएँ, स्लाइड बना के बता पाएँ, तो उससे क्या होगा, बच्चे बच्चों को उसमें खुद ब खुद इंटरेस्ट आ जाएगा। आपने देखा होगा कि जो आजकल नए ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स हैं उस पर किस तरीके से बच्चों को पढ़ाया जाता है, तो बच्चे वहाँ पर आसानी से समझ लेते हैं। जैसे अनअकैडमी हो गया, वेदांतु हो गया, बायजूज हो गए, तो इन पे सब इंटरेस्टिंग वे में बच्चों को पढ़ाया जाता है, ठीक है। तो वही तरीके अब स्कूलों के अंदर भी लागू करने होंगे। चलते हैं आगे। अगला है हमारे पास मनो मनोविज्ञान सामान्यतः मानव, तो मनोविज्ञान का संबंध किससे होता है हमें इसमें बताना है। तो ये हमारे चारों ही ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएंगे। मनोविज्ञान जो है वो हमारे व्यवहार का अध्ययन है और व्यवहार के अंदर भावनाएं, विचार व आचरण तीनों ही आते हैं, ठीक है। चलते हैं आगे। नेक्स्ट है हमारे पास आम अर्थ में शिक्षण अभिक्षमता का क्या अभिप्राय है, तो इसके भी उपयुक्त सभी आंसर बिल्कुल सही है। ज़्यादातर ये उपयुक्त सभी वाले में जो है वो डी ऑप्शन ही राइट होता है, है ना। अगला है हमारे पास बच्चे का पहला शिक्षक कौन होता है, तो पहला शिक्षक हमेशा कौन होते हैं, माता पिता, यानी कि परिवार। कई बार परिवार लिखा होगा या माता पिता लिखा होगा, दोनों एक ही बात है, ठीक है। चलते हैं आगे। अगला है एक शिक्षक को समाज में सम्मान मिलना चाहिए जब वह, तो आप बताइए इसमें क्या होगा। तो इसमें हमारे पास सारे ऑप्शन बिल्कुल सही हैं। जब वह क्या करेगा, उपयुक्त जो है वो सारे काम करता हो, आदर्श जीवन को उसको जीना पड़ेगा, निष्ठापूर्वक अपनी ड्यूटी को करना होगा और प्रभावकारी तरीके से उसको पढ़ाना होगा। ये तीनों ही चीज़ें एक शिक्षक के अंदर उसकी क्वालिटी के अंदर आ जाती हैं, ठीक है।
नेक्स्ट है, किसी हिल स्टेशन की यात्रा के दौरान यदि आपका छात्र किसी वृद्ध महिला के साथ दुर्व्यवहार करता है तो आप क्या करेंगे? तो क्या करेंगे? तो सिंपल है, आप उस छात्र को वृद्ध महिला से क्या करेंगे, माफ़ी मांगने के लिए कहेंगे। पहले तो खुद भी माफ़ी मांगेंगे और फिर छात्र को भी कहेंगे कि आप मुझसे माफ़ी मांगिए, ठीक है। आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारे पास, यदि बुलाए जाने पर कुछ छात्रों के माता-पिता अभिभावक आकर शिक्षक से नहीं मिलते हैं तो शिक्षक को क्या करना चाहिए? तो क्या करना चाहिए? सबसे अच्छा जो ऑप्शन है इसमें वो है खुद जाकर उनसे मिलना चाहिए, है ना, या उनको उनसे संपर्क करना चाहिए, उनसे बात करनी चाहिए कि भाई क्यों नहीं आप आ रहे हैं, ठीक है। अगला है हमारे पास, विद्यार्थियों की प्रशंसा की जानी चाहिए। तो कहाँ पर की जानी चाहिए आप बताइए इसमें से। तो फ्रेंड्स, विद्यार्थियों की जो परीक्षा प्रशंसा है यानी कि उनका अप्रिसिएशन है वो हमेशा लोगों के बीच यानी कि ग्रुप में किया जाना चाहिए। ऐसा नहीं कि आप अकेले से चुपके से बुला के किसी की प्रशंसा कर रहे हैं, उससे कोई फ़ायदा नहीं होगा। अगर आप क्लास में सबके सामने उसकी प्रशंसा करते हैं तो बाकी छात्र भी क्या होंगे, आप उससे इंस्पायर होंगे कि भाई इसको जो है टीचर ने अप्रिशिएट किया है तो कुछ तो रीज़न होगा या इसने क्या किया है ऐसा, है ना, तो उससे बाकी बच्चे भी मोटिवेट होंगे। चलते हैं आगे। अगला है हमारे पास, निम्नलिखित में से कौन सा गुण एक शिक्षक के लिए सबसे अनिवार्य माना जाता है? तो फॉर एज ए टीचर आपके लिए सबसे अनिवार्य गुण क्या होगा? तो सबसे अनिवार्य जो गुण है आपके लिए वो है कि अपने विषय का आपको विशेषज्ञ होना चाहिए, है ना भाई। सबसे मेन तो क्या है कि एज ए टीचर आप जब अपने सब्जेक्ट में एक्सपर्ट होंगे तभी जो है वो बाकी की जो काम है वो सेकेंडरी है, वरना तो बच्चा आपकी क्लास में इंटरेस्ट लेगा ही नहीं ना कि जब आपको नॉलेज ही नहीं होगा अपने सब्जेक्ट का। एज ए लेक्चरर अगर आप जाते हैं कहीं पर भी या आप सहायक अध्यापक के रूप में भी जाते हैं तब भी आपको अपने अपने सब्जेक्ट, सहायक अध्यापक को तो बल्कि इनमें एक से ज़्यादा कम से कम दो या तीन जो सब्जेक्ट्स हैं उसका नॉलेज होना चाहिए, और जो प्रवक्ता है उसको अपने सब्जेक्ट का तो पूरा का पूरा नॉलेज होना चाहिए, साथ के साथ अदर जो सब्जेक्ट्स हैं कम से कम एक या दो सब्जेक्ट का नॉलेज होना चाहिए, तभी जो है बच्चे उसको एक अच्छा टीचर मानते हैं। ठीक है, चलते हैं आगे। शिक्षण के प्रति अति सक्रिय रवैये का क्या अर्थ है? तो बताइए इसमें क्या होगा। तो शिक्षण के प्रति जो अति सक्रिय आपका रवैया है वो होगा आपका शिक्षक हमेशा अनिवार्यतः ऊर्जावान व अति सक्रिय हो, है ना। तो हमेशा टीचर को भी क्या करना पड़ेगा, ऊर्जावान रहना पड़ेगा। ऐसे नहीं कि खुद ही टीचर जो है वो बिल्कुल अलसा रखा है क्लास के अंदर, तो उससे क्या होगा, बच्चों के अंदर भी डिमोटिवेशन होगा। ठीक है, चलते हैं आगे।
अगला है हमारे पास, अगला क्वेश्चन है, यदि आपका स्थानांतरण किसी ऐसी जगह कर दिया जाए जहां की आप स्थानीय भाषा नहीं जानते हैं तो आप क्या करेंगे? तो आप क्या करेंगे, आप उस जगह की स्थानीय भाषा को सीखने की कोशिश करेंगे, है ना। फॉर एग्जांपल केवी के अंदर आपका सिलेक्शन किसी ऐसे स्टेट्स में हो जाता है, नॉर्थ ईस्ट में कहीं भी, जहाँ पर कि अजीब तरीके के आदिवासी लोग हैं, तो वहाँ पर क्या होगा कि आप लोगों को कहीं ना कहीं उनसे वहाँ की जो लोकल लैंग्वेज है उसको भी सीखने का प्रयास करना होगा, तभी आप उन बच्चों की प्रॉब्लम्स को समझ कर सकते हैं या वहाँ पे जो कम्युनिटी होगी या उनके अभिभावक होंगे उनकी उसको समझ पाएंगे, वरना तो आप प्रॉब्लम में आ जाएंगे, है ना। तो आपको स्थानीय भाषा भी सीखनी पड़ेगी, या उत्तराखंड के अंदर ही अगर कोई गढ़वाल का कैंडिडेट कुमाऊं के अंदर चला जाता है तो वहाँ पर भी उसे दिक्कत हो सकती है। तो सब जगह पर एडजस्टमेंट करना ही पड़ेगा, स्थानीय भाषा को सीखना पड़ेगा, ठीक है। आगे चलते हैं। यदि कोई छात्र आपकी कक्षा में बार-बार लेट आता है तो आप क्या करेंगे? तो हम क्या करेंगे, हम हमेशा उसके व्यवहार के कारणों का पता करेंगे कि आखिर भाई तू लेट आता है तो आता क्यों है, है ना। अगर कोई बहानेबाजी भी करेगा तो उसके बावजूद भी उसके कारण को जानने का प्रयास करेंगे, ठीक है। अगला है हमारे पास, यदि कोई छात्र सम-, समझने में सुस्त है तो आपका व्याख्यान समझने में अक्षम हो तो आप क्या करेंगे? तो हम क्या करेंगे, हमारे व्याख्यान को क्या करेंगे, सरल बनाएंगे और उस छात्र के लिए थोड़ा सा अतिरिक्त समय निकालेंगे और उसको उसकी समस्या को ज़्यादा तरीके मतलब ज़्यादा उस पर ध्यान देंगे कि प्रॉब्लम आखिर कहाँ पर है और क्यों उसको दिक्कत आ रही है, ठीक है। आगे चलते हैं। अगला है हमारे पास, एक अच्छे शिक्षक के रूप में आपको अपना अतिरिक्त समय कैसे देना चाहिए? तो इसमें देखिए कई ऑप्शंस हैं, तो सबसे सूटेबल क्या है कि खुद को आप पढ़ाई में, में लगा सकते हैं, है ना। एज ए टीचर जो है हम हमेशा क्या करें, अपने आप को पढ़ाई से जोड़ के रखें। ऐसा नहीं कि एक बार, अ, जो है वो सरकारी टीचर बन गए तो उसके बाद गंगा नहा ली, किताबें नदियों में बहा दी, है ना। और उसके बाद नॉलेज को अपग्रेड करने का तो भगवान मालिक हो जाएगा, है ना। तो इससे क्या होगा कि आपका जो नॉलेज है वो पुराना हो जाएगा, आप कभी भी अपने आप को नए ज़माने के साथ जो है अपग्रेड नहीं कर पाएंगे। तो अच्छा शिक्षक कब होगा, जब वो हमेशा करंट से जुड़ा रहेगा, जो नई चीज़ें हैं उनको अडॉप्ट करेगा। और वो कब होगा, जब वो खुद अपना क्या करेगा, पढ़ाई करेगा, है ना। चलते हैं आगे। यदि आपको, यदि आप, अ, पढ़ाते समय कोई गलती कर, कर बैठते हैं और कोई छात्र इसके बारे में आपको बताता है तो आप क्या करेंगे? तो आप सिंपल सी बात है कि गलती के लिए क्या करेंगे, खेद महसूस करेंगे, भाई गलती मानने में कोई दिक्कत तो नहीं है, हाँ भाई ठीक है गलत हो गया मुझसे, ठीक है अगली बार देख लेंगे, ये करेक्शन करके दिखाएंगे, है ना। ना कि आप उसको क्या करेंगे, क्रोध या उस पर शर्मिंदा करेंगे या उसको डांटेंगे या कुछ इस तरीके से, ठीक है। अगला है हमारे पास, निम्नलिखित में से क्या वह महत्वपूर्ण योग्यता है जो एक अन-, शिक्षक के रूप में अनिवार्य रूप से होनी चाहिए? तो शिक्षक के रूप में सबसे अनिवार्य योग्यता आपकी क्या होनी चाहिए, बताइए।
शिक्षक के रूप में सबसे अनिवार्य योग्यता यहाँ पर हो जाएगी आपकी अच्छे ढंग से अभिव्यक्ति की क्षमता, ठीक है ना। तो जब आप अपने आप को अच्छे से एक्सप्रेस कर पाएंगे, क्योंकि हर इंसान को, हर जो टीचर है वो बड़े-बड़े टीचर जो होते हैं वो नॉलेज लेकर ही जाते हैं, जो वहाँ पर निकल के जा रहे हैं तो उसको जाहिर सी बात है कि नॉलेज है, लेकिन कौन उसको इतना ज़्यादा अच्छे तरीके से एक्सप्रेस कर सकता है, कौन बच्चों को जो चाइल्ड फ्रेंडली कह सकते हैं उसको, वो हो सकता है, इस पर डिपेंड करेगा कि भाई टीचर जो है वो किस प्रकार से माना जाएगा। ओके, अगला है हमारे पास, निम्नलिखित में से किसे सामान्यतः या स्कूली बच्चों का सबसे आम डर माना जाता है? तो सबसे ज़्यादा आम जो डर बच्चों के अंदर है वो किस चीज़ को लेकर है? तो सबसे ज़्यादा जो डर होता है वो है तालमेल की अपर्याप्तता, यानी कि बच्चे जब भी कहीं नई स्कूल के अंदर जाते हैं तो उन्हें ये लगता है कि भाई मैं वहाँ पे एडजस्ट कर पाऊँगा कि नहीं, या किस तरह के बच्चे होंगे या क्या होगा, है ना। तो तालमेल की अपर्याप्तता बच्चों के अंदर सबसे ज़्यादा डर होता है, है ना। जहाँ पर बच्चा अगर तालमेल नहीं कर पाता है तो वहाँ पर वो अवसादग्रस्त हो सकता है। अगला क्वेश्चन है हमारे पास, एक शिक्षक चुनते समय आप किन बातों को सबसे ज़्यादा महत्व दिया जाना चाहिए? तो यहाँ पर देखिए आपको चार ऑप्शन दिख रहे होंगे, तो बताइए सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट क्या है? तो वो अभी यहाँ पर हमने बात ऊपर ही की, वही है ज्ञान और अभिव्यक्ति की क्षमता, ठीक है। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। सबसे जो सुटेबल आंसर है वो हमें देखना होता है। ओके, चलते हैं आगे। अगला है हमारे पास माता पिता शिक्षक संघ यानी कि पीटीए जो पेरेंट टीचर एसोसिएशन होती है उसकी बैठक को कब आयोजित करना चाहिए? तो देखिए यहाँ पर चार ऑप्शन। तो फ्रेंड्स यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट। ऑप्शन फर्स्ट में वो लिख रहा है अवि, क्या लिख रहा है, अविधकता, मतलब ये कुछ गड़बड़ है। अभी इसका मतलब होता है कि समय समय पर, मतलब अवधि के समय समय की अवधि पर, ठीक है ना। तो जो है टाइम टू टाइम होना चाहिए, ना कि केवल दाखिला लेते समय हो या जब रिजल्ट आ रहा है तब हो या कोई बड़ा ओकेजन हो तब हो। ऐसा होगा तो फिर बच्चे जो उनकी सही जानकारी जो है वो पेरेंट्स तक नहीं पहुंच पाएगी। ओके, अगला है हमारे पास, अपनी, अपने खाली समय के दौरान किसी शिक्षक को पढ़ने के लिए निम्नलिखित में से किसे सर्वोच्च प्राथमिकता देनी चाहिए? तो टीचर के लिए सर्वोच्च प्राथमिकता वाले इसमें से क्या हो सकता है, बताइए आप क्या सोचते हैं? तो आपके लिए सर्वोच्च जो प्राथमिकता है वो किस पर होनी चाहिए? अनुसंधान पत्र व पत्रिकाएं, ठीक है ना। यानी कि जो रिसर्च पेपर होते हैं या आपकी कोई मैगजीन्स हैं या कोई भी आप ऑनलाइन पत्रिका है, इन चीज़ों को पढ़ेंगे। क्योंकि एज ए टीचर जब आप इन चीज़ों को पढ़ते हैं तो उससे क्या होगा, नई जो अपडेट्स हो, अपडेट्स होती हैं उसको आप, आप मतलब उससे रूबरू हो पाते हैं। ओके, और जब आप नए अपडेटेड रहेंगे तभी आप जो है आज के नए ज़माने के बच्चों को पढ़ा पाएंगे। फॉर एग्जांपल जो है अगर एज ए टीचर आप गवर्नमेंट टीचर बन गए हैं और आपको कोई भी आपने अपना नॉलेज अपग्रेड करना छोड़ दिया है। अगर कोई बच्चा आपसे पूछा है सर ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस क्या होता है, कोई आपसे पूछे सर ये क्लाउड स्टोरेज क्या होता है, कोई कहेगा कि सर आप ये बिटकॉइन क्या चीज़ होती है, तो इस तरीके के क्वेश्चंस बच्चों के दिमाग में आ सकते हैं। तो आप उनका जो जवाब है वो तब दे पाएंगे जब आप, आप क्या करेंगे, लगातार जो है टेक्नोलॉजी के साथ साथ अपने आप को एडवांसमेंट करेंगे, अपना नॉलेज अपग्रेड करते रहेंगे, करंट के साथ जुड़े रहेंगे और जो भी देश दुनिया में नई चीज़ें चल रही है उसको आप समझते रहेंगे। तो तब जाके आप क्या होंगे, हमेशा एक सम्मान जो आपको मिलता रहेगा कि भाई इसको इतना नॉलेज है, है ना। और आपको नॉलेज कब होता है, जब आप करंट से जुड़े रहते हैं। देखिए जब भी आप हमेशा आप लगातार अखबार पढ़े पढ़ें, हमेशा अखबार पढ़ने की आदत बनाएं, तो उससे क्या होता है, हम हमेशा हमें पता होता है कि भाई करंट में क्या चल रहा है, तो हम हर मुद्दे पर क्या होता है बोलने के काबिल होते हैं। जैसे मेरी आदत है कि मैं हर दिन अखबार पढ़ता हूँ और पढ़ता ही पढ़ता हूँ, तो उससे क्या होता है कि अगर किसी भी मुद्दे पर कोई बहस करनी होती है, कहीं पर कोई बात रखनी होती है, तो उस पर मैं अपनी बात को रख पाता हूँ, क्योंकि मुझे पता रहता है कि भाई क्या चल रहा है, कहाँ पर क्या चल रहा है, चाहे वो राजनीतिक मुद्दा हो या सामाजिक मुद्दा हो या किसी भी प्रकार का मुद्दा हो। तो इस प्रकार के मुद्दों पर अपनी आप बेबाक राय तभी रख पाएंगे जब आप क्या करेंगे, अपने नॉलेज को अपग्रेड करते रहेंगे। चलते हैं आगे। अगला है हमारे पास, कोई पाठ पढ़ाने से पहले शिक्षक को क्या करना चाहिए, तो बताइए इसमें क्या होगा। तो सबसे पहले क्या होना चाहिए, पाठ के जो मुख्य उद्देश्य है यानी कि समरी है या उसका क्या कह सकते हैं एक सार, क्या चीज़ उसके बारे में क्या बताने वाले हैं, इनके बारे में बताएंगे। चलते हैं आगे। अगला क्वेश्चन है हमारे पास, आपकी राय में बालिकाओं की शिक्षा महत्वपूर्ण इसलिए है, क्यों है महत्वपूर्ण? तो फ्रेंड्स बताइए इसमें राइट आंसर क्या होगा। तो फ्रेंड्स इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन डी है। हालांकि ऑप्शन सी भी जो है वो सही लग रहा है, लेकिन ऑप्शन डी राइट आंसर है, क्योंकि जो है एक जो बालिका है जब वो शिक्षित होती है, एक महिला जब शिक्षित होती है तो उससे क्या होता है, पूरा परिवार शिक्षित होता है और आने वाली पीढ़ियां जो है वो पूरी की पूरी जो है शिक्षित होती हैं। तो उससे निरक्षरता दूर करने यानी जो इलिटरेसी है वो दूर होगी जब एक महिला शिक्षित होगी। ओके, तो इसलिए महिलाओं की शिक्षा बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। हालांकि जो है वो बालक बालिकाएं दोनों बराबर हैं, ये ऑप्शन भी कहीं ना कहीं सही है, लेकिन ऑप्शन राइट जो है वो ऑप्शन डी ही है। ठीक है, अगला है हमारे पास, एक अच्छे छात्र का एक अध्ययन अत्यंत महत्वपूर्ण गुण है, यानी कि अच्छा जो टीचर होगा उसका सबसे इंपॉर्टेंट गुण बताना है आपको।
तो बताइए राइट आंसर क्या होगा। तो सबसे जो इंपॉर्टेंट है वो है जो पढ़ाया जा रहा है उसे समझने का प्रयास करना, ठीक है ना। अब जो हर चीज़ पहली बार में ही हर किसी को समझ में आ जाएगी ऐसा ज़रूरी नहीं है, लेकिन जो अच्छा छात्र होगा वो हमेशा समझने का प्रयास जरूर करता है, ठीक है। आगे चलते हैं हमारे अगला क्वेश्चन है, यदि किसी अपनी कक्षा में, में यदि कोई उत्तर जानते हुए भी डर की वजह से प्रश्नों का उत्तर नहीं दे पाता है तो आप क्या करेंगे? तो हम क्या करेंगे, उसके डर की वजह का पता करेंगे कि मतलब क्यों वो डर रहा है, ठीक है। अगला है हमारे पास, शिक्षक के व्यक्तित्व का निम्नलिखित में से कौन सा गुण विद्यार्थियों को शिक्षकों के नज़दीक लाता है? तो सारे ये गुण जो हैं वो शिक्षक के अंदर होने चाहिए, ठीक है। सहायता की भावना, कोऑपरेशन, माफ़ करने की भावना, कोई गलती हो गई तो उसमें माफ़ जरूर करना है, और शिक्षा सभी विद्यार्थियों के साथ एक जैसा व्यवहार, किसी के साथ पक्षपाती नहीं करनी है, है ना। ऐसा नहीं है कि ऐसा पहले हमारे टाइम पे ऐसा होता था कि विद्या मंदिर के अंदर, मैं विद्या मंदिर से ही पढ़ा हुआ हूँ, तो वहाँ पर ऐसा होता था कि अब कई टीचर तुम्हारे घर पे रेगुलर आ रहे हैं तो वो कई बार जो है वो भेदभाव करते थे कुछ ऐसे कि हाँ ये इसको मैं जानता हूँ तो मैं इसको ज़्यादा अच्छा मानूंगा, तो इस तरीके से नहीं होना चाहिए, ठीक है। अगला है हमारे पास, आप बच्चों की पठन रुचियों का पता लगाना चाहते हैं और इस प्रयोजन के लिए आप अपने क्षेत्र के अलग-अलग आयु वर्ग के बच्चों को प्रतिनिधि प्रतिचयन के लिए चुनते हैं, ये सर्वेक्षण कहा जाएगा। तो क्या इसमें क्या हो रहा है, अलग-अलग आयु वर्ग के जो बच्चे हैं वो चुने जा रहे हैं, ठीक है। तो ये क्या होगा, किस प्रकार का सर्वे होगा, प्रतिनिधि प्रतिनिधिक समूह केस अध्ययन दृष्टिकोण, यानी कि एक ग्रुप बेस्ड स्टडी होगी ये, okay, case study, group case study. अगला है हमारे पास, तो यहाँ पे ये बाकी तो ऑप्शन सही नहीं थे। अगला क्वेश्चन है, कक्षा में प्रभावी तरीके से अनुशासन किस प्रकार से रखा जा सकता है? तो क्या हो सकता है इसमें? तो यहाँ पर जो है सबसे उपयुक्त क्या है, एक ऐसे कार्यक्रम की व्यवस्था करना जो विद्यार्थियों की आवश्यकता और उनकी रुचि के अनुरूप हो। ओके, चलते हैं आगे। अगला क्वेश्चन है, उच्चतर शिक्षा में शिक्षण का अर्थ है, यानी कि जो हायर Education है उसमें टीचिंग का क्या अर्थ है? तो बताइए राइट आंसर क्या होगा। तो फ्रेंड्स राइट आंसर होगा कि कैसे सीखें, इसमें विद्यार्थियों की मदद करें। यानी कि जब हम उच्चतर शिक्षा की बात करते हैं तो वहाँ पर सबसे ज़रूरी है कि आप बच्चे के एज ए फैसिलिटेटर काम करें, क्योंकि जो बड़ी कक्षा में जो बच्चा होता है वो चीज़ें जो हैं वो आसानी से खुद भी पढ़कर समझता है, लेकिन उसको एक हेल्प की ज़रूरत होती है। ओके, नेक्स्ट है हमारे पास, आपकी यदि आपकी कक्षा में अधिकांश विद्यार्थी कमज़ोर हैं तो, तो आप क्या करेंगे?
बताइए राइट आंसर क्या होगा। तो आप क्या करेंगे, बुद्धिमान विद्यार्थियों को थोड़ा अतिरिक्त से मार्गदर्शन देंगे और पढ़ाने की गति को धीमी रखेंगे, क्योंकि वो कह रहा है कि अधिकांश विद्यार्थी जो हैं वो कमज़ोर हैं, तो जब अधिकांश कमज़ोर हैं तो आपको स्पीड को नॉर्मल या कम ही रखना पड़ेगा। ओके, अगला है हमारे पास, अपने विद्यार्थियों का ध्यान खींचने में जो शिक्षक योग्य नहीं होता है उसे, उसे क्या करना पड़ेगा, अपनी शिक्षण विधियों का मूल्यांकन कर इसे सुधारना होगा। यानी कि अगर आप जो है वो सही नहीं कर पा रहे, आपके बच्चे नहीं समझ रहे हैं, तो उसमें बच्चों की गलती नहीं है, बल्कि किसकी गलती है, आपकी गलती है, क्योंकि आपके अंदर जो है वो स्किल नहीं है या आपके अंदर पढ़ाने का तरीका नहीं है, आपके तरीके में कुछ दिक्कत है, ठीक है ना। आगे चलते हैं, अगला है हमारे पास, निम्नलिखित में से कौन सा शिक्षक सबसे वांछनीय है? तो कौन सा शिक्षक सबसे वांछनीय है? तो यहाँ पर जो सबसे सूटेबल आंसर है वो है ऑप्शन डी, जो अपने विषय को ठीक-ठाक जानता हो लेकिन विद्यार्थियों को काफ़ी ज़्यादा सीखने के लिए प्रेरित यानी कि मोटिवेट लगातार करता रहता है, है ना। सब्जेक्ट का नॉलेज तो उसे ठीक-ठाक है ही, लेकिन साथ के साथ वह मोटिवेट भी कर पाता है। यहाँ पर देखिए ऑप्शन सी देखिए, वह एक नैतिकतावादी है जो हर समय विद्यार्थियों को नैतिकता का उपदेश देता रहता है। तो इस तरीके के जो टीचर होते हैं उनको भी बच्चे बिल्कुल भी पसंद नहीं करते हैं, ठीक है ना, क्योंकि आप बच्चों को लगातार जो है वो इस प्रकार से जो है ज्ञान देते रहेंगे, लेकिन आप खुद भी उस तरीके से इतने नैतिक नहीं है, तो बच्चे जो है उस चीज़ को सीरियसली कभी भी नहीं लेंगे, ठीक है। और आज का हमारा अंतिम क्वेश्चन है, कोई व्यक्ति एक अच्छा शिक्षक हो सकता है यदि, यदि बताइए राइट आंसर क्या होगा। तो राइट आंसर हो जाएगा, बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। हाँ, तो इसका राइट आंसर हो गया शिक्षण के प्रति वो सच्ची रुचि रखता होगा, है ना। तो एज ए टीचर सबसे ज़्यादा क्या है कि भाई आपका टीचिंग में इंटरेस्ट होना चाहिए। जैसे कई जो है मैंने कई लोगों को देखा है जो टीचर्स हैं ऑलरेडी, तो वो बन तो गए हैं लेकिन वो कहते हैं यार हमें मन नहीं करता है पढ़ाने का, बिल्कुल मन नहीं करता है। तो इस प्रकार से जो है आप क्या करते हैं फिर बेमन से काम करके, और एक तरह से फिर जो वही बात, वही वाली बात होती है कि बस ड्यूटी करनी है। और एक होता है अपने कि जिन कुछ लोगों का पैशन होता है पढ़ाना, तो पैशन जब होता है तो तब आप क्या करते हैं, हमेशा उस चीज़ को, उस चीज़ में खुश रहते हैं। आपने देखा होगा जो टीचर्स हैं वो हमेशा रोते ही रहते हैं कि भाई हमारे तो, कई टीचर इतने कंजूस क्यों होते हैं, वो इसलिए होते हैं, वो कहते हैं हमारे तो कोई इनकम नहीं है इधर उधर से और ऐसा वैसा कई चीज़ें, अपने आप से कभी सेटिस्फाई नहीं होते हैं। तो उस तरीके के आपको नहीं बनना है, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स, अभी के लिए इतना क्वेश्चंस काफ़ी हैं। कल हम फिर से एक नया टेस्ट डिस्कस करेंगे। तब तक, तब तक के लिए बाय, गुड नाइट।